Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग कर रहे हैं हिंदी व्याकरण के अंतर्गत। लास्ट वीडियो हमने तत्सम और तद्भव कंप्लीट कर लिए थे। चलिए आज हमारी बारी है देशज शब्द, विदेशज शब्द और संकर शब्द। तो आज ये टॉपिक जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में इनमें से हर एक टॉपिक में से एक या दो क्वेश्चन जो है वो आपको देखने को मिलेगा, तो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलिए पढ़ते हैं। सबसे पहले हमने तत्सम देखा, तद्भव देखा, अब थर्ड नंबर पर है देशज शब्द। तो क्या होते हैं ये देशज शब्द? सबसे पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। किसी भाषा में प्रयुक्त ऐसे क्षेत्रीय शब्द जिनके स्रोत का आधार या तो भाषा व्यवहार हो या उसका कोई पता नहीं हो, देशज शब्द कहलाते हैं। समय, परिस्थिति एवं आवश्यकता अनुसार क्षेत्रीय लोगों द्वारा जो शब्द गढ़ लिए जाते हैं उन्हें देशज शब्द कहते हैं। तो देशज शब्द क्या होते हैं? जो भी परिस्थिति होती है, जो भी समय के अकॉर्डिंग एक क्षेत्र विशेष के लोगों द्वारा जो शब्द गढ़ लिए जाते हैं, अपने मन से जिन शब्दों को बना लिया जाता है, तो वो शब्द देशज शब्द कहलाते हैं। ना ही वो शब्द संस्कृत भाषा से लिए गए हैं, ना ही वो किसी विदेशी भाषा से लिए गए हैं, वो तो उस क्षेत्र में रहने वाले लोगों ने अपने व्यवहार से उस शब्द को गढ़ लिया, ठीक है, उसे बना लिया। कैसे? एग्जाम्पल में है परात, कांच, ढोर, खचाखच। कहते हैं ना कि वो बस तो बहुत खचाखच भरी हुई है। तो ये शब्द जो है वो कोई भी ना तो तत्सम शब्द है, ना ही उसका जब तत्सम शब्द होता है उसका ही रूप बदलकर तद्भव में आता है, तो ये वह भी नहीं है और ना ही कोई विदेशी शब्द है। फटाफट और मुक्का, ठीक है। चलिए देशज शब्दों के भेद इस प्रकार हैं। तो बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेनी है कि देशज शब्दों के भी हम कितने सारे टाइप जो है उनको कैसे याद करेंगे। सिर्फ आपको ये देखना है कि देशज शब्द जो है वो कौन-कौन से आते हैं। अपने अंतर्मन में उमड़ रही भावनाओं यथा खुशी, गम अथवा क्रोध की अभिव्यक्ति करने के लिए व्यक्ति अति भावावेश में कुछ मनगढ़ंत ध्वनियों का उच्चारण करने लगता है। यही ध्वनियां जब बार-बार प्रयोग में आती हैं तो एक बड़ा जन समुदाय उसका प्रयोग करने लगता है। यानी किसी एक ने एक शब्द जो है वो निकाला, दूसरे को उसने सुना, फिर उसने तीसरे ने सुना, ऐसे ही एक समुदाय ने उस शब्द को पकड़ लिया और उस शब्द का यूज करने लगे, ठीक है। तो वही क्या होता है, देशज शब्द कहलाता है। धीरे-धीरे उनका प्रयोग साहित्य में भी होने लगता है, जैसे ऊधम, अंगोछा, खुरपा, ढोर, लपलपाना, बुद्धू, लोटा, परात, चुटकी, चाट, ठटेरा, खटपट। तो ये सभी भी क्या है? देशज शब्द हैं। दूसरे टाइप है द्रविड़ भाषा से आए देशज शब्द, यानी दक्षिणी भाषा से आए शब्द, जैसे अनल, कटी, चिकना, ताला, लुंगी, इडली, डोसा। तो ये सब द्रविड़ भाषा से आए हैं, लेकिन ये भी देशज शब्द हैं जो कि वहाँ पर बोले गए, वहाँ के लोगों ने अपने व्यवहार के अकॉर्डिंग उन्हें बना लिया। कोल, संथाल आदि से आए शब्द, तो यहाँ से भी कुछ देशज शब्द निकल कर आए, जैसे कपास, कोड़ी, पान, परवल, बाजरा, सरसों आदि। तो यहाँ आपको याद रखना है देशज शब्द परात, कांच, ढोर, खचाखच, फटाफट, मुक्का, ऊधम, अंगोछा, खुरपा, ढोर, लपलपाना, बुद्धू, लोटा, परात, चुटकी, चाट, ठटेरा, खटपट, अनल, कटी, चिकना, ताला, लुंगी, इडली, डोसा, कपास, कौड़ी, पान, परवल, बाजरा और सरसों। ये सभी हमने क्या देखे? देशज शब्द। ठीक है, तो ये आपकी बुक में आए हुए शब्द हैं। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं विदेशी शब्द। जैसा कि नाम से ही पता है, विदेश यानी कि हमारे देश के ना होकर दूसरे देश से आए हैं। तो हिंदी में अंग्रेजी, फारसी, पुर्तगाली, तुर्की, फ्रांसीसी, चीनी, डच, जर्मनी, रूसी, जापानी, तिब्बती, यूनानी, यहाँ के शब्द जो हैं वो हमारे देश में आए। सबसे फर्स्ट में है अंग्रेजी भाषा के शब्द जो हिंदी में प्रयुक्त होने लगे। कौन से? अफसर। अब देखिए यहाँ पर कई शब्द आएँगे जो हमें पता ही नहीं होगा कि वो हमारे देश के तो है ही नहीं। अफसर, agent, class, clerk, nurse, car, copy, coat, guard, cheque, tailor, teacher, truck, taxi, school, pen, paper, bus, radio, register, rail, readymade, shirt, suit, sweater, ticket आदि। ये सभी अंग्रेजी भाषा के शब्द हैं। नेक्स्ट है अरबी भाषा के। अब अरबी भाषा के कौन से शब्द हैं? देखिए, अक्ल, अदालत, आजाद, इंतजार, इनाम, इलाज, इस्तीफा, कमाल, कब्जा, कानून, कुर्सी, किताब। किताब देखिए हम रोज बोलते हैं किताब, तो ये किताब जो है वो क्या है? अरबी शब्द है। किस्मत, कबीला, कीमत, जनाब, जलसा, जिला, ठीक है, जिला देखिए हमारे राजनीतिक कार्यों में जिला जो है उस शब्द का प्रयोग, तहसील का प्रयोग कितना होता है, तारीख का प्रयोग तो हम करते हैं। तो ये शब्द क्या है? अरबी भाषा की। ताकत, तमाशा, दुनिया, दौलत, नतीजा, फकीर, फैसला, बहस, मदद, मतलब, लिफाफा, हलवाई, ठीक है, हलवाई के पास हम जाते हैं मिठाई लेने के लिए, और ये क्या है? अरबी भाषा का शब्द है। हुक्म, हिम्मत और ये सभी किसके हैं? अरबी भाषा के शब्द हैं। नेक्स्ट देखिए फारसी के शब्द। अखबार, अमरूद, आराम, आवारा, आसमान, आतिशबाजी, आमदनी, कमर, कारीगर, कुश्ती, खजाना, खर्च, खून, गुलाब, गुब्बारा, जानवर। जानवर देखिए कहाँ से है? फारसी का शब्द है। जेब, जगह, जमीन, दवा, जलेबी, जुकाम, तनख्वाह, तबाह, दर्जी, दीवार, नमक। नमक देखिए कितना यूज होता है हमारी रसोई में, यूज होता है। आप लोग भी कितनी बार बोलते हैं नमक, है ना। तो ये कहाँ का है? फारसी का शब्द है। बीमार, नेक, मजदूर, लगाम, शेर। शेर तो आपने पहली बार ही सुना होगा कि शेर जो है वो तो फारसी का शब्द है। सूखा, सौदागर, सुल्तान, सुल्फा, ये सभी कैसे हैं? फारसी के शब्द हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पुर्तगाली भाषा से अचार, अगस्त, ऑल्पिन, ऑल्पिन, ठीक है, आलू, आया, अनानास, इस्पात, कनस्तर, कार्बन, कमीज, कमरा, गोभी, गोदाम, गमला, चाबी, पीपा, पादरी, फीता, बस्ता, बटन, बाल्टी, पपीता, पतलून, मेज, लबादा, संतरा और साबुन। तो ये सभी पुर्तगाली भाषा के शब्द हैं। तो आपको ये याद कैसे होंगे? ये याद इस तरीके से होंगे कि आप इनको ऐसे लगातार बोलेंगे, अचार, अगस्त, ऑल्पिन, आलू, आया, अनानास, इस्पात, कनस्तर, कार्बन, कमीज, कमरा, गोभी, गोदाम, गमला, चाबी, पीपा, पादरी, फीता, बस्ता, बटन, बाल्टी, पपीता, पतलून, मेज, लबादा, संतरा, साबुन, ये सभी पुर्तगाली भाषा के शब्द हैं। तो इस तरीके से आप कम से कम चार या पांच बार दोहराएंगे तो ये आपको आ जाएंगे समझ में और याद भी रह जाएंगे। चलिए नेक्स्ट है तुर्की भाषा की आका, उर्दू, काबू, कैंची। कैंची देखिए कितना यूज करते हैं हम, कि तुर्की भाषा का शब्द है। कुर्की, कुली, कलंगी, कालीन, चाक, चिक, चेचक, चुगली, चुगली, देखिए चुगली शब्द भी तुर्की भाषा का है। चौगा, चम्मच, तमगा, तमाशा, तोप, बारूद, बावर्ची, बीबी, बेगम। तो देखिए तुर्क जो लोग थे वहाँ जब आए भारत में तो ये शब्द जो है उनके साथ हमारे देश में चले आए। बेगम, बहादुर, मुगल, तो आपको पता है ना कि मुगल जो है वो शब्द कहाँ से आया है? तुर्की भाषा, क्योंकि हमारे देश में पहले तुर्क आए थे। लाश, सराय आदि, तो कहाँ से है ये? तुर्की भाषा से। फ्रेंच यानी फ्रांसीसी से है अंग्रेज, काजू, कारतूस, कूपन, टेबल, मेयर, मार्शल, मीनू। मीनू देखिए किसी का भी नाम हो सकता है मीनू, तो ये फ्रांसीसी भाषा का है, हमारे देश का नहीं है। रेस्टोरेंट, सूप आदि। नेक्स्ट है चीनी से लिए गए हैं चाय। चाय आप सुबह चाय पीते हैं तो ये शब्द जो है वो चीनी का है, हमारे देश का नहीं है। हमने क्या किया है? एडॉप्ट किया है चीन से। लीची, लोकाट और तूफान। डच से लिए गया है तुरुप, चिड़िया, ड्रिल। जर्मनी से नात्सी, नाजीबाद और किंडरगार्टन। ठीक है, तो आप पढ़ते हैं किंडरगार्टन, फ्रॉबेल, तो वो कहाँ से है? जर्मनी से, क्योंकि वो क्या थे? जर्मन थे ना, एक फ्रॉबेल, फ्रॉबेल एक जर्मन थे, तो वहाँ का ही शब्द है। तिब्बती से है लामा, ठीक है, तिब्बती लामा आपको याद होगा, डांडी। रूसी से है जार, सोवियत, रूबल, स्पुतनिक, बुजुर्ग, लूना, ठीक है। और यूनानी से है एकेडमी, एटम, एटलस, टेलीफोन और बाइबल। तो ये सब क्या थे? सारे विदेशी शब्द थे जो हमने दूसरे देशों से अडॉप्ट किए। अब देखिए फिर है संकर शब्द। संकर शब्द क्या होते हैं? हिंदी में वे शब्द जो अलग-अलग भाषाओं के शब्दों को मिलाकर बना लिए गए हैं। जैसे कि अब देखिए यहाँ पर कुछ फारसी शब्द होंगे, उनके साथ अरबी मिल गया तो एक शब्द तैयार हो गया, तो वो संकर शब्द बन गया। संस्कृत के साथ हिंदी मिला दिया गया तो क्या बन गया? एक शब्द बन गया, ठीक है, तो वो क्या कहलाया? संकर शब्द। यानी कि दो अलग-अलग भाषाओं को मिलाकर जब एक शब्द बनता है तो उसे संकर शब्द कहते हैं। तो चलिए RBSE बुक में जो एग्जाम्पल हैं उनको हम देख लेते हैं। वर्ष गांठ, इसमें जो वर्ष है वो तो है संस्कृत का शब्द, हमने तत्सम में देखा था वर्ष, ठीक है, तो वर्ष जो है वो क्या है? संस्कृत का शब्द है, यानी तत्सम शब्द है। तो ये एग्जाम में कैसे पूछा जाएगा आपको? ये पूछा जाएगा कि वर्ष गांठ जो है उसमें कौन सी दो भाषाओं के शब्द लिए गए हैं। तो यहाँ आपको कंफ्यूज करने के लिए वो दे देगा कि वर्ष जो है वो लिया गया है फारसी शब्द और गांठ जो है वो लिया गया है हिंदी शब्द, इस तरीके से, ठीक है। तो अब तक तो आपको थोड़ा बहुत तो पता चला ही होगा कि वर्ष जो है वो क्या है, संस्कृत का शब्द है। तो अगर आप दूसरा शब्द नहीं, दूसरी भाषा को नहीं जान पाते हैं तो पहली भाषा को लेकर भी आप थोड़ा सा आइडिया लगा पाएंगे। वर्ष गांठ, वर्ष का है संस्कृत का और गांठ जो है वो क्या है, हिंदी का शब्द है, ठीक है। जो हमने देखा था ना ग्रंथि, तो उसका क्या है, गांठ। उद्योगपति, जिसमें उद्योग जो है वो संस्कृत का है, है ना, संस्कृत का है और पति जो है वो हिंदी का है। रेल यात्री में रेल जो है वो अंग्रेजी शब्द है। हम सोचते हैं रेल जो है वो क्या है, हिंदी का है, लेकिन रेल अंग्रेजी शब्द है, यात्री जो है वह संस्कृत का शब्द है। अब कुछ तो यहाँ आपको वैसे ही पता लग रहा होगा। उद्योग में देखिए यहाँ पर आधा द आया है या और रेल यात्री में यात्री में त्र आया है, तो ये तत्सम शब्द हो गए, संस्कृत के हो गए। टिकट घर, इसमें टिकट जो है वो अंग्रेजी है और घर जो है वो क्या है, हिंदी का शब्द है। नेक नियत, नेक जो है वो फारसी का शब्द है और नियत जो है वो है अरबी का शब्द। जांच कर्ता, जांच जो है वो फारसी का है और कर्ता जो है वो हिंदी का है। बेढंगा, जिसमें बे जो है वह फारसी शब्द है और ढंगा क्या है, हिंदी का शब्द है। नेक्स्ट देखिए बेआब, बेआब में बे, वही बेद जो है वह तो फारसी शब्द ही है और इसके अलावा आब जो है वह है अरबी शब्द। नेक्स्ट है सजा प्राप्त, सजा प्राप्त में सजा जो है वो फारसी का है और प्राप्त जो है वो हिंदी का शब्द है। उड़न तस्तरी में उड़न हिंदी का है और तस्तरी जो है वो फारसी का शब्द है। तस्तरी हमने देखा था अभी फारसी शब्दों में। बेकायदा में बे वही आ गया, बे यानी फारसी शब्द है और कायदा यानी अरबी, तो बेकायदा ये एक बन गया संकर शब्द। बम वर्षा यानी बम जो है वो अंग्रेजी का शब्द है और वर्षा जो है वो क्या है, हिंदी का शब्द है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने जितने भी शब्द थे वो देख लिए हैं जो आपके एग्जाम में आएंगे। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इसी तरीके से हिंदी व्याकरण के अगले टॉपिक के साथ। Thank you.